हिंदू धर्म ग्रंथों और पौराणिक कथाओं के अनुसार वर्तमान ब्रह्मांड को चार महान युगों से गुजरना तय है, जिनमें से प्रत्येक ब्रह्मांडीय निर्माण और विनाश का एक पूरा चक्र है। हिंदू पौराणिक कथाएँ इतनी बड़ी संख्या से संबंधित हैं जिनकी कल्पना करना लगभग असंभव है। हिंदुओं का मानना है कि सृष्टि की प्रक्रिया चक्रों में चलती है और प्रत्येक चक्र में समय के चार महान युग होते हैं और क्योंकि सृजन की प्रक्रिया चक्रीय और कभी ना खत्म होने वाली है, यह शुरू होकर खत्म होती है और शुरू पर खत्म होती है। ऐसा कहा जाता है कि एक कल्प चार युगों के एक हज़ार चक्रों से बना होता है। प्रत्येक एक अलग गुणवत्ता का है। एक अनुमान के अनुसार एक युग चक्र 4.32 मिलियन वर्ष का माना जाता है और एक कल्प 4.32 बिलियन वर्षों का माना जाता है। हिंदू धर्म में चार महान युग हैं, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग। ऐसा कहा जाता है कि सतयुग या सत्य का युग चार हज़ार दिव्य वर्षों तक चलता है और त्रेता युग तीन हज़ार तक, द्वापर दो हज़ार तक और कलयुग एक हज़ार दिव्य वर्षों तक चलता है। इन चारों युगों के पाप और पुण्य को अगर समझना है तो हम प्रतिशत के आधार पर अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। सतयुग में जीरो प्रतिशत पाप हुआ करता था और सौ प्रतिशत पुण्य हुआ करता था। यहाँ पर प्रत्येक व्यक्ति धार्मिक हुआ करता था और वेदों का अध्ययन करता था। जबकि अगर हम त्रेता युग की कहें तो त्रेता युग में 25 प्रतिशत पाप था और पचहत्तर प्रतिशत पुण्य था। वहीं द्वापर में 50 प्रतिशत पाप और 50 प्रतिशत पुण्य, मतलब हिसाब बराबर था। और वहीं कलयुग को देखें तो कलयुग में 25 प्रतिशत पुण्य है और 75 प्रतिशत पाप। अगर इन चारों युगों के प्रतिशत को अगर हम ध्यान से देखेंगे तो पाएँगे कि सतयुग सर्वश्रेष्ठ है और कलयुग सबसे बुरा। लेकिन ऐसा नहीं है। आज हम इन तथ्यों की चर्चा करेंगे कि इन चारों युगों में सर्वश्रेष्ठ कौन सा युग है और क्यों। Vishnu Puran के अनुसार एक बार ऋषि मुनि आपस में चर्चा कर रहे थे कि चारों युगों में सर्वश्रेष्ठ युग कौन सा है। इस विषय पर सभी की अलग अलग राय थी, इसलिए यह चर्चा बहस का मुद्दा बन गई और कोई हल ना निकल सका। तब इस बहस के समाधान के लिए सभी ऋषि मुनि महर्षि व्यास के पास गए। महर्षि व्यास को ही वेदों का जनक कहा जाता है। महर्षि व्यास ने ऋषि मुनियों की बात सुनकर उनसे कहा कि चारों युगों में कलयुग ही सर्वश्रेष्ठ युग है, क्योंकि सतयुग में दस वर्षों तक पूजा पाठ, जप तप और व्रत करने का जो पुण्य प्राप्त होता है, वही पुण्य त्रेता युग में मात्र एक साल के पूजा पाठ, जप तप और व्रत से मिल जाता है।
और द्वापर में वही पुण्य मात्र एक महीने के जप तप से मिल जाता है, जबकि कलयुग में वही पुण्य मात्र एक दिन के जप और तप से मिल ही जाता है। इसलिए महर्षि व्यास ने कहा, चारों युगों में कलयुग ही सर्वश्रेष्ठ युग है, जिसमें मात्र एक दिन की भक्ति से ही दस सालों का पुण्य प्राप्त हो जाता है। तभी से कलयुग को सर्वश्रेष्ठ युग कहा जाता है। आप अगर कलयुग में अपने कर्मों पर सुधार कर सकते हैं तो आप सर्वश्रेष्ठ व्यक्ति हैं और आप ईश्वर के समीप जा सकते हैं। इसलिए कलयुग में कर्म को बहुत महत्व दिया गया है। अब आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करके एक छोटा सा पुण्य आप कमा सकते हैं। राधे राधे।